आप सभी दर्शकों के सामने एक बार फिर हाजिर है आपकी होस्ट और दोस्त हर्षिता, आपके अपने चैनल usefulinfoworld के साथ। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कुछ ऐसी आदतों के विषय में जो अक्सर पेरेंट्स अपने बच्चों को लेकर परेशान रहते हैं। आज का यह जो वीडियो मैं बना रही हूँ, ये मेरी एक बहुत ही खास दोस्त है, जिसने मुझे इंसिस्ट किया कि आप बच्चों के जल्दी उठने पर लेकर एक वीडियो बनाएँ। क्यों ना मैं कुछ ऐसे टिप्स और ऐसे आसान तरीके बताऊँ जिससे आप सभी पेरेंट्स, खासकर माएँ, अपने बच्चों की जल्दी उठने की आदत को लेकर अक्सर परेशान सी रहती हैं, तो उनको कौन से ऐसे टिप्स फॉलो करना चाहिए जिनसे उनकी ये समस्या जल्द ही आसानी में तब्दील हो जाते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बच्चों को सुबह जल्दी उठने के लिए आप सभी इंस्पायर करना चाहती हैं, तो मैं आज आपके साथ ऐसे पाँच आसान तरीके बताऊँगी जिसकी सहायता से सुबह होने वाली देरी से आप सभी महिलाओं को छुटकारा मिल सकता है। जहाँ तक मेरा मानना है, बच्चे को सुबह जल्दी उठने के लिए हर माँ इंस्पायर करना चाहती है। ये तो हम सभी जानते हैं कि बच्चों की मासूम शरारतों, उनके अनगिनत सवालों से घर गुलजार बना रहता है। रात में देर तक उछल कूद और सुबह देर से उठना अक्सर हर घर का यही हाल रहता है। कई बार बच्चों के देरी से उठने की वजह से महिलाओं की दिनचर्या भी बिगड़ जाती है। बच्चे खेल कूद में आमतौर पर इस कदर मशगूल हो जाते हैं कि कई बार वे माँ की बातों को अनसुना कर देते हैं। इससे परेशान होकर माँ कई बार बच्चों पर जबरदस्ती चिल्लाने भी लगती है और उन्हें उठाते ही उनके साथ सख्ती से पेश आती है। अगर आप भी अपने बच्चे के साथ इसी तरह की सिचुएशन फेस कर रही हैं और बच्चे को देरी करने पर डांटने के बाद अफसोस महसूस करती हैं तो परेशान बिल्कुल ना हो। सबसे पहले पॉइंट में हम बात करेंगे बच्चे को प्यार से जगाएँ। अगर बच्चा सुबह उठने में देरी करता है तो उसे सबसे पहले प्यार से पुकारे और धीरे-धीरे उसे सहलाते हुए उठने के लिए कहे। जरूरी नहीं है कि बच्चा इससे उठ ही जाए, लेकिन इससे धीरे-धीरे उसकी नींद टूट जाएगी और वह बहुत परेशान नहीं होगा। नंबर टू है, बेड पर रहने के दौरान बच्चे से करें कुछ उनके मन की बातें। जैसा कि हम जानते हैं कि कई बार बच्चे बहुत जल्द बिस्तर नहीं छोड़ पाते हैं। सुबह उठने में बच्चों को आलस भी महसूस होता है। ऐसे में आप क्या करेंगी? ऐसे में आप बच्चे से उनके मनपसंद चीजों के बारे में बातें कर सकती हैं, उनके फेवरेट स्पोर्ट्स या एक्टिविटीज पर चर्चा कर सकती हैं। इससे क्या होगा? इससे बच्चा धीरे-धीरे एक्टिव फील करेगा और बिस्तर से उठने के लिए इंस्पायर भी हो जाएगा। तो कैसा लगा आपको यह नंबर टू पॉइंट? अच्छा है ना? इसी तरह एक तरीका और है जिसे मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, वह है फेवरेट म्यूजिक। जी हाँ दोस्तों, अधिकतर हम देखते हैं ना बच्चों को म्यूजिक पसंद आता है।
या उनका कोई फेवरेट गाना आता है तो वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव महसूस करने लगते हैं। तो आप इसको भी जान लीजिए कि बच्चों को जिंगल्स और मस्ती भरा म्यूज़िक सुनना बेहद पसंद होता है। कई बार जब वे पेरेंट्स की बात नहीं सुनते हैं तो वो म्यूज़िक सुनने पर एक्टिव फील करने लगते हैं और उठकर कूद फान मचाने लगते हैं। इस तरह आप अपने बच्चे से पूछ सकती हैं कि उसे कौन सा गाना पसंद है और वही गाना सुबह सुबह प्ले कर सकती हैं। इससे बच्चों को उठाने में आपको बहुत ज़्यादा मशक्कत नहीं करनी होगी। इसके बाद जो बच्चों के लिए सबसे फेवरेट चीज़ होती है वह होता है उनका फेवरेट फ़ूड या फेवरेट डिश कि खाने में उन्हें क्या पसंद है। तो ये भी एक आसान तरीका आप अपना सकती हैं बच्चों को जल्दी उठाने के लिए। किस तरह? आइए जानते हैं। बच्चों को अगर खाना खिलाने में उनकी पसंदीदा चीज़ें मिल जाती हैं तो फिर कहना ही क्या, इससे वे आसानी से आपका कहना मानेंगे और इससे आप यह भी महसूस करेंगे कि वो आपके कही हुई बात को आसानी से मान रहा है। क्यों? क्योंकि जस्ट because आप उसे ऑफर कर रही हैं उसकी मनपसंद की चीज़ें, आप उनके लिए उनकी फेवरेट डिश या कुकीज़ बना सकती हैं। अपनी फेवरेट डिश या कुकीज़ का जैसे ही वो नाम सुनेंगे तो झटपट उठने के लिए रेडी भी हो जाते हैं। और सबसे लास्ट पॉइंट है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, वह है बच्चों की नींद पूरी होना बहुत ज़रूरी है। अक्सर हम यह गलती कर देते हैं कि कई बार बच्चों को किसी भी काम में या पार्टी में या कहीं किसी ऐसी सिचुएशन को हैंडल करने के लिए कह देते हैं जब वह सोते रहते हैं, तो उस समय उसका दिमाग अर्ध चैतन्य अवस्था में रहता है और नींद पूरी होने की न वजह से वह चिड़चिड़ाहट महसूस करता है। इसलिए कई बार बच्चे सुबह जल्दी नहीं उठ पाते हैं क्योंकि वे रात में देर से सोते हैं और सुबह उठाए जाने पर भी वे थकावट महसूस करते हैं। ऐसी स्थिति में कई बार आप आवाज़ लगाने पर भी चाह कर भी नहीं उठ पाते हैं और फिर डांट झपट करने पर वे डर से जाते हैं, जो कि बच्चों के लिए सही स्थिति बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इससे उनके मेंटल और फिजिकल स्ट्रेंथ भी प्रभावित होती है। जहाँ तक मेरा मानना है, कोशिश करें कि बच्चे रात में जल्दी सोएँ। इसके लिए आप उन्हें रात में मालिश कर कर सुला दीजिए या कोई अच्छी सी लोरी या जो उनका फेवरेट सॉन्ग है उसको गाकर आप सुला सकती हैं। इससे बच्चा अगले दिन जल्दी उठ पाने में सक्षम होंगे। और एक हिदायत और देना चाहूँगी कि जो बच्चे सुपर एक्टिव होते हैं उनके दिनचर्या को आप समझ जाइए कि वह किस टाइम पे कौन सी एक्टिविटी कर रहे हैं। अगर आप उन्हें रात में जल्दी सुलाएँगी तो ऑब्वियसली वो नेक्स्ट डे बहुत जल्दी उठ भी जाएँगे। तो एक टाइम टेबल फिक्स कर लीजिए कि हमारे बच्चे को इतने बजे सुलाना है और इतने बजे उठाना है। मतलब स्लीपिंग टाइम का जो ड्यूरेशन है उसे आप अपने तरीके से मेंटेन करके रखिए। उसे उसकी नींद को पूरा कर लेने दीजिए। जब उसकी नींद पूरी हो जाएगी तब ऑटोमेटिक वह नेक्स्ट डे एनर्जेटिक वे में उठेगा और आपके साथ अच्छे से बिहेव भी करेगा। तो दोस्तों, कैसे लगे आपको यह पांच तरीके?
अगर आपने इन पांच तरीकों को ध्यान से सुना होगा और देखा होगा तो आप जल्द ही इन्हें अपनी लाइफ में फॉलो करके देखिए और इनके रिजल्ट्स मेरे साथ शेयर करके देखिए। आपने अगर इस वीडियो को ध्यान से देखा हो तो मैंने आपसे कुछ ऐसे पांच आसान तरीकों के बारे में बात करी जिससे बच्चे जल्दी उठ सकते हैं। तो इन तरीकों में से आपको सबसे अच्छा तरीका कौन सा लगा मुझे comment section में लिखकर ज़रूर से बताएं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। वीडियो को अगर आप पसंद करते हो और ऐसे पेरेंट्स के साथ शेयर करना चाहते हो जो अक्सर इस समस्या को फेस कर रहे हैं तो उन्हें इस समस्या से निजात पाने के ये आसान तरीके ज़रूर से बताएं। I hope आज का यह वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। सो फ्रेंड्स, अब मैं आपसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you.